हेलो गाइस, हम कोई भी प्रोडक्ट की पिक क्लिक करते हैं तो हमें प्योरली वाइट BACKGROUND नहीं मिलता। हम वाइट BACKGROUND के लिए अपने ऑब्जेक्ट को कट करके फिर उस वाइट BACKGROUND पे पेस्ट करते हैं, बट ये भी सस्ता लगता है, वो लुक नहीं आता जो हम प्रोडक्ट अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट पे देखते हैं, जिसमें मॉडल की जो BACKGROUND रहती है वो प्योरली वाइट रहती है एंड वो फुल नेचुरल लुक देता है। तो गाइस इसका सॉल्यूशन क्या है मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए गाइस अपना फ़ोटोशॉप ओपन कर लेते हैं। फ़ोटोशॉप ओपन करने के बाद आपको इधर लेफ़्ट टॉप कॉर्नर पर न्यू फाइल का ऑप्शन दिखेगा, क्लिक करके क्रिएट पे क्लिक करिए। Then guys यहाँ पर आपका विंडो पॉपअप हो जाएगा। गाइस जस्ट इसे ड्रैग करके अपने विंडोज़ पे इस तरह से कुछ कर लीजिए। Then अपने फाइल को ओपन कर लीजिए जिसे भी आपको एडिट करना है। गाइस जस्ट मैं ये मॉडल को क्लिक कर लेता हूँ एंड इसे ओपन कर लेता हूँ। इसे भी हम कुछ इस तरह से ड्रैग कर लेते हैं एंड गाइस ये है मेरा मॉडल। तो आप देख सकते हैं गाइस इसकी जो BACKGROUND है आप इजीली इसे देख सकते हैं, ये प्योरली वाइट नहीं है। देख सकते हैं यहाँ पर ये कुछ ऑफ वाइट कलर की इस तरह से दिख रही है। बहुत ही आसान है इसके BACKGROUND को वाइट करना। तो सबसे पहला गाइस आपको यहाँ ऊपर सिलेक्ट का ऑप्शन दिखेगा, क्लिक करते ही colour range, then guys आपको इधर से वो एरिया पे पिक करना है कलर जहाँ पर आपको इधर वाइट BACKGROUND शो हो। मेरा तो इनफ है गाइस, मैं नहीं सिलेक्ट करूँगा ना ही मैं कलर पिक करूँगा। Then guys okay पे क्लिक कर लीजिए एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये एरिया सिलेक्ट हो चुका है। Then group create करिए and click on mask. Then guys आप यहाँ पर देख सकते हैं इधर एक मास्क क्रिएट हो गया। Then guys यहाँ पर आपको अल्ट बटन को होल्ड करके माउस के लेफ्ट क्लिक कर देना है इस मास्क को। Then guys आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो सब्जेक्ट है वो ब्लैक है एंड जो मेरा BACKGROUND है वो वाइट शो हो रहा है। Then guys आप सिंपली क्या करिए, ये जो मॉडल है अपना, इसको आप गाइस यहाँ से पेन टूल को सिलेक्ट कर लीजिए। Then इसे पूरा ब्लैक कर दीजिए, मॉडल को आप पूरा ब्लैक कर दीजिए। आपको ध्यान से करना गाइस ये।
गाइस आपको ध्यान रहे, आपको वाइट BACKGROUND पे ब्रश को नहीं पेंट करना है, आपको सिर्फ गाइस अपने मॉडल पर ही ब्लैक पेंट का यूज़ करना है। सो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने BACKGROUND को प्योर वाइट कर दिया है एंड अपने सब्जेक्ट को प्योर ब्लैक कर दिया है। आपको गाइस ये चीज़ ध्यान से करने का है। अगर गाइस ज़रा से भी कहीं कोने में बचा रहा तो गाइस वो आपको फाइनल रिजल्ट में गाइस थोड़ा सा ऑकवर्ड सा लुक देगा गाइस। तो आपको ये चीज़ को ध्यान से करने का है। Then guys आपको यहाँ पर इतना करने के बाद यहाँ प्लस के आइकन पे क्लिक करके एक लेयर क्रिएट कर लेना है। Then edit पे जाके फिल पे सिलेक्ट करिए एंड गाइस ओके पे क्लिक कर लीजिए। Then guys आप यहाँ पर देख सकते हैं ये आपको एकदम नेचुरल लुक देगा। सो गाइस आप यहाँ पर इसके कॉर्नर पॉइंट को देख सकते हैं, ज़रा सा भी गाइस इसके अंदर लग रहा नहीं है कि हमने अलग से वाइट BACKGROUND को मतलब पीछे लगाया है। एंड गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो फैब्रिक का जो ये थ्रेड है, आपको जो दिख रहा होगा थ्रेड, वो भी हमें इसके अंदर क्लियरली शो हो रहा है। एंड गाइस यहाँ हम सब्जेक्ट के हेड पे देखते हैं, इसका हेयर आप देख सकते हैं गाइस एकदम आपको नेचुरल लुक देगा। सो गाइस आपको इसके अंदर और भी कुछ करना है तो गाइस आप इसे अपने प्रोडक्ट के हिसाब से कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं, जिससे कि ये एकदम नेचुरल लुक देगा। सो गाइस आप देख सकते हैं हमारा पहले का रिज़ल्ट एंड अपना फाइनल रिज़ल्ट आप देख सकते हैं गाइस एकदम प्योर वाइट है। एंड हमें कट टू कट जो अपना लेयर का कॉर्नर था वो भी हमें एकदम परफेक्ट मिला है। सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope guys आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी।